नमस्कार, मैं हूं रेणु कुमारी, आप देख रहे हैं public Asia news channel. Kolkata Knight Riders ने goutamgambhir की कप्तानी में दो बार आईपीएल का खिताब जीता था। ipl 2024 में गंभीर की वापसी हुई है और एक बार फिर ये टीम चैंपियन बनने जा रही है। इस टीम का तीसरा आईपीएल खिताब जीतना लगभग तय है। ये हम नहीं बल्कि एक गजब संयोग इसकी गवाही दे रहा है। और बता दें कि इस बार चैंपियन तो kolkata ही बनेगी। साल 2012 और 2014 में kolkata ने आईपीएल का खिताब जीता था। दोनों बार टीम के कप्तान गंभीर थे। इसके बाद ये टीम कभी भी खिताब नहीं जीत सकी। इस बार गंभीर टीम में बतौर मेंटोर बनकर आए और सब कुछ बदल गया। kolkata आईपीएल प्लेऑफ में जगह बनाने वाली पहली टीम बनी है। बता दें साल 2012 और 2014 में जब kolkata की टीम चैंपियन बनी थी तब दोनों बार इस टीम ने लीग स्टेज का अंत टॉप टू में रहते हुए किया था। दोनों साल में टीम विजेता बनी। ऐसा ही नहीं, kolkata इन दोनों बार ही प्लेऑफ में पहुंची या फाइनल खेली। इसके अलावा भी टीम ने प्लेऑफ में जगह बनाई और साल 2021 में तो ये टीम फाइनल खेली थी। लेकिन 2012 और 2014 के अलावा इस टीम ने कभी टॉप टू में फिनिश नहीं किया और कभी ये टीम विजेता नहीं बनी। इस साल ये तीसरी बार होगा जब kolkata की टीम टॉप टू में फिनिशिंग करेगी और इस बार भी टीम विजेता बन जाए तो हैरानी कर देगी। ऐसे ही खेल की तमाम जानकारी के लिए देखते रहें Public Asia News चैनल।